अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं आप लोगों के सामने बहुत ही टेस्टी और इजी winterspecial methi ki sabji की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। इंशाल्लाह आप लोगों को रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी, तो वीडियो को जो है एंड तक ज़रूर पूरा से देखना। बहुत ही आसान तरीके से मैंने इस रेसिपी को बनाया है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो चलिए फिर आज की इस टेस्टी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए एक गैस जो है, गैस पे मैंने एक बर्तन को गर्म करने के लिए रख दी हूँ। जैसे ही मेरा ये बर्तन गर्म हो गया ना, तो मैंने इसमें तीन से चार टेबलस्पून भर के ऑयल डाल दी। और ऑयल गर्म होते ही मैंने यहाँ पे तीन मीडियम साइज़ की प्याज जो है उसे कट कर ली हूँ और पाँच से छः मैंने हरी मिर्च ली हूँ। तो आप लोगों ने बस दो मिनट के लिए ही प्याज को थोड़ा सा हल्का सॉफ्ट करना है, ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। उसके बाद में यहाँ पे मैंने तीन मीडियम साइज़ की जो है आलू ले ली, उसे भी मैंने छोटे टुकड़ों में कट कर ली हूँ। तो प्याज, आलू और हरी मिर्च तीनों को एक साथ जो है आप लोगों ने पकने रखना है। उसके बाद में सात से आठ लहसुन की कलियाँ जो है मैंने इसे बारीक चॉप करके डाल दी हूँ। तो अभी हम लोगों को इसे हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने रख देना है, तो ताकि जब तक हम लोगों की प्याज और आलू जो है दोनों एक साथ गोल्डन ब्राउन हो जाएगी। तो इस तरह प्याज में जब आप लोग आलू को डालेंगे ना, तो आलू जो है हम लोगों की बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाती है। इससे टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है जब ऑयल में आलू फ्राई होते हैं। तो हम लोगों को इसमें जो है पानी डालने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती और बहुत जल्दी ये आलू पक जाते हैं। फिर यहाँ पे मैंने आधी टमाटर जो है उसे बारीक चॉप करके ले ली और वन फोर्थ टी स्पून से भी कम हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून लाल मिर्च का पाउडर और हाफ टी स्पून जो है मैंने नमक डाल दी हूँ। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। बस फ़ौरन से मसाले को मिला देना है। और यहाँ पे मैंने methi की जो है भाजी जो है उसे मैंने अच्छे से धोकर वॉश कर ली हूँ तीन बार पानी में। और आप लोगों को methi ki sabji को जो इसमें डाल देना है। एक बड़ा ही बर्तन लेना है आप लोगों को, वरना सारी सब्जी बाहर आ जाएगी। पकने के बाद तो ये बहुत ही कम हो जाता है। तो चलिए सारी भाजी जो है मैंने पूरा हाथ से ही निकाल के हम लोगों ने इस बर्तन में डाल देना है। अभी हम लोगों ने जो है इसे दो मिनट के लिए ही पूरा फैला देना है। आलूओं को सारा नीचे ही रखना है हम लोगों को। और बस अभी एक ढक्कन जो है ढक कर हम लोग दो मिनट के लिए इसे यूं ही स्लो फ्लेम पे हम लोग ढक देंगे, ताकि जब ये थोड़ा नीचे बैठ गया ना उसके बाद में ढक्कन खोलकर हम लोगों को इसे ऊपर नीचे जो है मिक्स कर देना है। तो ये आलू और प्याज जो भी है तमाम चीज़ों को methi ki sabji के साथ में अच्छे से मिक्स करने के बाद में वापस से हम लोगों ने जो है ऊपर हिस्से में methi रखना है और नीचे के हिस्से में आलू को रखना है, ताकि ना जो methi का जो पानी जो रिलीज़ होगा ना तो उसी में जो है हम लोगों के आलू पक जाएंगे। और पहले से भी हम लोगों ने आलू को फ्राई किए हुए हैं तो बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो देखिए इस तरह हम लोगों को बस एक बार और अल्टा पल्टी कर लेना है।
तो यहाँ पे देखिए हाफ से भी ज़्यादा हम लोगों का आलू पक चुका है, क्योंकि हम लोगों ने आलू को फ्राई भी किए हैं और methi के पानी में भी अच्छे से पक चुका है। तो बस और दो मिनट ढक कर रख देंगे। अभी हम लोग चेक कर लेते हैं। तो देखिए माशाल्लाह मेरी बहुत अच्छी methi ki sabji बन चुकी है। तो मैंने जो तरीका बनाया है ना, बताया है ना, उस तरीके से ज़रूर बनाइए। आपकी सब्ज़ी बहुत फटाफट पक भी जाएगी और खाने में बहुत टेस्टी भी लगती है। तो चलिए फिर मेरी आलू methialoo ki sabji बन के रेडी हो चुकी है। तो अभी हम लोग जो है गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और हम लोग अब जो है इसे डिश आउट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने methi और आलू की सब्ज़ी को निकाल ली हूँ। देख सकते हैं आप लोग माशाल्लाह कितने अच्छे से ये बन के रेडी हो चुका है। तो ज़रूर से आप लोगों ने मेरी इस रेसिपी को फॉलो करना, एक बार ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट करके बना बताना कि आप लोगों को मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर रेसिपी पसंद आए तो फैमिली और फ्रेंड्स में इसे शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप लोगों को रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।